एक आप जैसे क्रिश्ची के अंदर भी आपका कापी अच्छा आप मतलब इसमें PhD कर रखिए बड़े-बड़े साइंटिस्ट आपके सामने फेल आप यहां सिखने के लिए आते हैं इसा आप क्या करते हो सामने मत देखता हूं चारो तरफ एक से बढ़के एक मेरको जो खेती दिखरी अलग लग वेराइटीस के तो यहां क्या आप करते हो कैसे करते हो उसके बार में आप संपूर्ण जानकारी देने कोशिस कीजिए सर यह जो हम गाय का गोबर जी एकरी कल्चर जो वेस्ट है इसका बायो मास से खाद बनाते हैं खेती के अंदर डाल है तो इस साल में इसकी थोड़ी सी फसल आई थी लेकिन यह बागबानी कृषी पे Bem dipping बनाते हैं घराएप एक भी प्रतिसेद दिरिया डीएपी यह तो पेस्टिसाइड नहीं डाला है यह जो आप इधर आएंगे देखेंगे तो समझो कि यह मिट्टी का टुकड़ा हमने यहां से उठाया जी तो इसके अंदर आप देखेंगे तो यह जो छोटे-छोटे चीद्र देख रहे हैं बिल यह जो हमारे जालूना में गणेश जी है जो हमारे जालूना में गणेश जी है तो इसको यह कलमी सिता जो कस्टड एपल है जो उसमें 400 ग्राम से एक केजी का फ्रूट शाता है और इसकी जो किपिंग कॉलेटी है वो छे से दस दिन की है तो इसमें कोई प्रब्लम नहीं है इसमें कोई रोग नहीं आता है इसकी ज्यादा कोई मावजत करना नहीं इसको कि मुसम में पानी भी जन्वरी से बंद हो जाएगा तो जुन तक जुन के बाद पानी देना अगर जो कम पानी वाली जो भूमी है इसके अंदर आप कस्टड एपल की क्रिशी कर सकते हैं और इसका बेनीविट जो फ्रूट्स की जो नूट्रिशन वेल्यू है जो शुकर व पूरे दस हजार पाउदे लगाए एकड़ जमीन किसा समझो कि वह एकड़ हो गिया विगा बता दो एकड़ बगा दो कि यह अमने लगाया है 150 बीगा 16 गुंठा का अच्छा इसमें से आपने 300 कितने पाउदे बताई दस हजार दस हजार में से कितने डेमेज और कितने सक्स इसमें आ जाएगा और क्या इसमें कुछ अलग से देख रहे करनी पड़ती है कुछ बीमारियात इसमें पानी कितने दिन में टालती है पानी इसको आठ दिन दस दिन में देते हैं और गर्मी की मुसम जन्वरी के बाद इसका पानी देना बंद हो जाता है लगाने के बाद तिन साल तक पानी इसको गर्मी की मुसम में दियो तो इसका पौदा बन जाएगा एक सर यह भ्रम सा फेल रखा है लोगों के अंदर की जो एपल होती है वह अपने हिमाचाल कस्वीर जो ठंड़ एरिया है क्लाइमेट जलवाईयों के विसाब से सेट अप होता है पर आपने जो भी एक सबको एकदम फेल करके आपने सामने लग दिया आप जीगतिजाते के तरुपे देख सकते हो अगर आप कर सकते हो तो और किसान भाई भी कर सकते हैं पर किया बायरत में जहां किसी भी का का तिन खानी निकल सकता जी वहां में अच्छी से असी क्रिशी कर दूगा कोई बीग चीज की आप आपके ये एरिया में पोसीबला आपकी खेत में पोसीबला ऐसा आप क्या अलग कर रहे हूं कि किसान भाई नहीं कर पा रहे हैं उनको थोड़ा सा दरातल से नोलिज नहीं है वो क्या है कि जो पूरी प्रकृति साथ जुड़ जाएगा जी समझो के Kisoo 5,000 टीडी एस का पानी है जी तो इन अलकालाइन है पानी तो महाँ फसल नहीं हो सकती जीव नहीं रहे सकते वहीं भूमी में मैं नंदन्वन बना सकता हूं भारत की कोई भी भूमी है उसका लेकिन इसके साथ मेरे साथ गाई होनी चाहिए तब ये ये बनेगा देशे मे इसी प्रकृति हमको तनखा देगी बिल्कुल सर्व असल के सरूप में जी सर जी सर आगे चलते आगे भी कापी अच्छी खेती ये सारा ये क्यों सी खेती कर रखी आपने ये तो पैड के ऊपर ये सही आता आता है तो यह हमारे इसको जो फैंसमीन बोलते हैं वालोर बोलते है इसको तो ये कोई भी पेस्टिसाइड के बिना समझो के लगती रहती है पूरे घर में ऐसी हैल्दी सब्जिया इसकी बना के खाते हैं ये जो थोड़े अमरूत लगाए है यह लोग आते है तो कुछ खाने के चीज रहती है अमरूत की कॉन से वेराइटी है ये जो हमारे ज ये ज्यादा छोड़ने है एक सो के आसपास है ये पूरा हमने जंगल कुछी बना के रखा है कोई भी समझो कि ये इसकी लकडिया है इसके पोड़ पेड़े है तो वो सब हमने यहां चमिन के ओपर छोड़ के रखा ये कुछ चीज जलाते नहीं है ऐसा ही इसमें छोड़ द लगाया था पहले साल में हमने इसमें पपीता लगाया था यह आप इसका अंबरूत का टेस्ट भी कर सकते हैं कि कापी उच्छा श्यांदा सदी तो बुद जो मार्केट मां ता उससे तो लाग गुना बढ़ी है सर क्या एसा होता हुन हमने केमिकल फ्री है किसके वज़ेसे इतना से केमिकल तो डालते ही नहीं चैकल की जरूती भी नहीं है यह जंगलों में जो फूरूत होता है कहां के केमिकल की आवश्यक्ता है पर सर यह तो हमने यह सब लोगों ने ऐसा बना के रखा है कि केमिकल के बिना नहीं हो सकता एसी दिमाग में से जो गलत सोच है वो निकल नहीं पड़ेगा तब ही हमें पूरे भारत वर्ष की क्रिशी को सफल बनेंगे इसी को रहते मेरे दिमाग में किसान आगया किसान है वह तंदर-भीश साथ से केमिकल उज़ करकर के उसको ख्राब कर कर खाए उसी को ऑंगनिक में कनवर्ट करने में मिनिमम से मिनिमम से मिनिमम कितना टाइम लग सकता गोमूत्र पर वर मीं और आध सबसेます कर्या इसका रोल है वाइरस को खतम करने के पुरा भूमी इसकी पी एच भी लेवल हो जाएगी और इसका रेशिडी भी फ्री हो जाएगा दो साल के अंदर और आप जैसा आप में सामने जैसे खेती देख रहा हूं वो किसान भी कर सकते हैं सिकर सकते हैं यह पपिता का क्या सक्सेस नहीं हुआ अग्तिया यह यह अल्द प्लांट एक सो बीस किलो का उत्पद्र लिया हुआ है मैंने जो आपको फोटो में दिखाई थी पपिता की साइज मेरे यहां दो किलो से लेके शाड़े पांच किलो तक की हुई थी वो इसी गोमुतर और गोबर की देड़ है इसमें पानी की कितनी अगर जैसे दूद अगर फिर्टिलाइजर नहीं डालेंगे तो अपने आप तीस प्रतेसत पानी कम हो जाएगा क्या बात यसे गर्मी की मुशम महमें तला हुए पूरी भजिया खालेते है तो रेगिूलर दिन से तीन गुना ज्यादे पानी पीना पड़ता है और पैट को तकलिप भी होती है तो ऐसा ही जिसके भूमी के अंदर आप फर्टिलाइजर डालेंगे, केमिकल डालेंगे, तो पानी इसकी आवस्ष्यक्ता तीन कुनी बढ़ जाएगी, बहुत तो आपने लोजिक वाली के यह जो अपने ड्रीप लगाई है, तो ड्रीप के जरीए 30% पानी बचा सकते है, बिल अपने खाने घर के खाने के लिए चीज है, यह बढ़ा होके इसा पता बन जाएगा, यह तो अमरूद, अच्छा यह आपने लगा रिके, वह पपिता आगे सामने दिख रही है, अगले साल कहला था, यह दे को अभी निकाल दिया, इसके बाद आपने कर्बूजा लगाया ह यह कर्बूजे की खेती है, यह कर्बूजे की, जरे साहब को है, आज यह पूरा पचास दिन ता बफ दा हुआ है, यह मैं सौमने बेख रहा हूँ, ब इसके अबने किस भी पूलिखे और आपने किस साव से क्या से बहाई पोलिध कि ए किक बोलते है, इसमें मलचिप सिस्ट दो लाइने की हैं देड फिट पे और दो लाइन के बीच में छे फिट का अंतर है यह पूरे खर्बूजा के बाद यह जो इसके प्लांट से निकालके आछादन कर देंगे यह बाकी के जो चेद है यह निकलेगा यहाँ से उसमें वाटर मिल्लियन डाल देंगे तर्बूज ड तो यह पूरा मल्चिंग का बेड़ एक साल तक रहेगा किस दूसरी चीज में खर्चा करने के आवश्यक्त है हर बार खर्चा करने के ज़रोत में यह 90 दिन में 80-90 दिन में अभी सर्दी की मोसम है इसलिए खर्बुजा निकल जाएगा इसके बाद तर्बुज लगाएंगे व एक से डेड़ साग दो साल तक यह पूरा फसल आती रहती है यह कम खर्च में कैसे क्रिशी करना है कौन से फसल के बाद कौन से फसल लगाना है वो क्रिशी के बारे में सबसे बहा बड़ा एहम हिस्सा रहा है तो सर यह आट ओप और सीजन इसका टनों लेते हो तो मार्केट म अभी होलसल रेड है वह 25-35 तक चाता है किलो का और एक जो हमारा सोला गुंटा का जो वीगा है उसमें यह 4-5 टन होता है गर्मी की मौसम में 6-6 टन होता है तो सर इसका यह आप तो पॉली हाउस होते हैं उनको सबको फेल करके रख दिया आपके सामने तो सारी फेल है यह आ जाके देंगे अगर डखना है चोटी है चोटे बच्चे को हम कि अर्दी के मौसम में डख रख देते हैं तो इसको रोग जीवत का भी डर नी लगता और इसमें 35 दिन के बाद निकाल देते हैं तो पोदा अपने आप हैल्दी हो जाता है बाद में इसको सुरिय प्रकास की म तो सर आप कितना एक्सपेट कर रहे हो कितना टैनोर इस खरबुजे से लेने कोशिस कर रहे हो यह हम एक बिगे में हमारा हो जाएगा डेडला क्या सपास का हम इसमें 15,000 का खर्चा लगता है तो किसान भई है उनको एक ही खेती पे निबर नहीं रहना चाहिए उनको करना ही चाहिए अगर नहीं करेंगे तो पुरा खतम हो जाएगा